हे गाइस welcome back और सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है एक और नए Clash of clans के एपिसोड में। और गाइस आज फिनाले है, जितने भी चैलेंजेस आए थे टेंथ एनिवर्सरी के, उसका लास्ट चैलेंज आज हम कंप्लीट करेंगे। ये चैलेंज बहुत स्पेशल है क्योंकि ये यूनिक है और मैं दिखाने के लिए बेसब्र हूँ। बट आगे बढ़ने से पहले please and please like share subscribe जरूर करें। एंड उसी के साथ जो चुम्मेश्वरी ऑफर्स आए हैं उनको अगर आप परचेस करना चाहते हो तो कोड अड्डा जरूर यूज करें, इससे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलता है मुझे एंड मेरी फैमिली को, तो do support guys. चलिए सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कि सीन क्या है। सीन है कि ये है आ, बेस। यस, आपको लग रहा होगा कि भाई ये क्या है, मतलब सिर्फ लेवल वन के थोड़े कैनन ही तो है और हमारे पास चार हीरोज हैं with pets, with ability, with max levels, तो भाई इस बेस को तो हम ऐसे ही चबा जाएंगे। बट इतना आसान जो दिखता है वो होता नहीं है। तो क्या है स्पेशल, क्या होने वाला है, सीसी से क्या निकलेगा और ये चीज़ क्या है भाई, ये चीज़ उड़न खटोला क्या है। आपने अगर टीजर देखा होगा एक जो डार्कनेस ऐसे कुछ नाम था, Clash of Clash darkness या डार्कनेस ऑफ Clash जो भी है, वहां पे ये चीज़ फीचर हुई थी और कैसे इसे बीट करना है चलिए फटाफट देखते हैं। ओके, तो जैसे मैं कह रहा था आपको गाइस कि दिखने में काफ़ी आसान लग रहा होगा, तो हम <laughs> अप्रोच क्या करेंगे, हम दो दो के हीरोज़ को कॉम्बाइन करेंगे, ठीक है। हम किंग क्वीन को पेयर करेंगे एंड उसी के साथ हम पेयर करेंगे वार्डन एंड आरसी को। ये हमारा इनिशियल प्लान है। ऑब्वियसली बात है वार्डन को हम ग्राउंड पे ही रखेंगे क्योंकि सपोर्ट ताकि अच्छे से कर सके, हमें ये नहीं पता माइंस हैं या नहीं। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे हमने किंग एंड क्वीन को ड्रॉप कर दिया है और स्किन्स भी काफ़ी चुम्मेश्वरी स्किन्स हैं, सारे स्किन्स यहाँ पे दिखाए गए हैं। तो जैसे कि आपको ऑलरेडी पता चल चुका होगा गाइस, काफ़ी सारे मतलब भर भर के यहाँ पे ट्रैप्स हैं, श्रिंक ट्रैप्स जितने सारे आप देख सकते हो कितना श्रिंक हो गए हैं, हीरोज कितने स्लो हो गए हैं। तो श्रिंक ट्रैप्स, टेस्ला ट्रैप्स और सीसी से काफ़ी सारे गॉब्लिन्स, इन सारे चीज़ों का सामना आपको करना होगा। और बीच में वो जो टाउन हॉल की तरह कुछ दिख रहा है ना, वो एक्चुअली एक गॉब्लिन हट है जो जिसके अंदर से स्पीयर गॉब्लिन आपको मारता रहेगा, तो वो भी एक इशू है। टेस्लास काफ़ी हैं, टोर्नेडोज हैं, श्रिंक ट्रैप्स का तो मैं आपको बता बता के थक चुका हूँ कि श्रिंक ट्रैप्स जो है वो काफ़ी दिक्कत देंगे आपको। तो फिलहाल अगर आप देखोगे तो आरसी की बैंड बजी पड़ी है क्योंकि आरसी जो है वो श्रिंक हो हो के काफ़ी ज़्यादा डैमेज ले रही है। और इसका हिट पॉइंट देख रहे हो, आरसी तब से इतना डैमेज दे रही है बट इसका हिट पॉइंट इतना ज़्यादा है कि ये खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। फाइनली हमने यहाँ पे किंग एबिलिटी भी पॉपअप कर ली, बट किंग एबिलिटी के बावजूद आप देख सकते हो गाइस कि कितना स्लोली इसका जो है एचपी रिड्यूस हो रहा है। तो इसका एचपी बहुत ज़्यादा है और इसको डिस्ट्रॉय करते करते लिटरली आपके हीरोज़ का दम निकल जाएगा। उसी के साथ श्रिंक ट्रैप्स का प्रॉब्लम और इश्यूज हैं, बट ये जो मैंने बताया आपको दो दो हीरोज़ का कॉम्बो, ये काफ़ी अच्छा आपको हेल्प करेगा। तो आप आरसी के साथ वार्डन को सेंड करना, बाद में वैसे किंग तो आपको पता ही है कहीं भी जा सकता है, और क्वीन को अलग सेंड करना, ठीक है। तो यहाँ पे अभी तक सब कुछ सही चल रहा है, हमारा वार्डन जो है वो काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। वार्डन सबसे क्लच है, पता है इसमें वार्डन क्लच इसीलिए है क्योंकि वार्डन जो है वो आउटरीच करता है मैक्सिमम डिफेंस को आउटरेंज करता है। तो जैसे टेस्लास को वो आउटरेंज करता है और कैनन्स को भी, कैनन्स को शायद नहीं करता है बट टेस्लास को करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्वीन एबिलिटी हमने यहाँ पे यूज़ कर ली है, बट श्रिंक ट्रैप्स के चक्कर में क्वीन की बैंड बज गई है गाइस, लिटरली बैंड बज गई है। यूनिकॉर्न, अच्छा हुआ कि यूनिकॉर्न वहाँ पे अभी भी क्वीन को प्रोटेक्ट कर रहा था, वरना क्वीन की तो लग लग गई थी भाई, सच बता रहा हूँ। वार्डन जो है वो काफ़ी कमाल का काम कर रहा है। फाइनली क्वीन डाउन हो गई है, बट अच्छी बात यह है कि वार्डन हमारा अभी भी टिका हुआ है और यूनिकॉर्न जो है फाइनली वार्डन पे शिफ्ट हो रहा है। और वार्डन के शिफ्ट होने के बाद एक बार इसके बाद कोई टेंशन नहीं, क्यों? क्योंकि ज़्यादा अब कुछ बचा नहीं है, बस एक टेस्ला बचा है फार एंड में, एकदम नीचे की तरफ आपको दिख रहा होगा, और दो बस बिल्डिंग्स बचे हैं। ये वाला एक बिल्डिंग जो है ये हट अगर निकल जाए तो बस लास्ट फाइनल जो बिल्डिंग है वो टेस्ला है। और लकीली वार्डन का रेंज इतना है कि टेस्ला उसको कुछ करेगा नहीं, और करेगा भी तो इनफ एचपी है आपके वार्डन में जो आराम से वो टेस्ला को क्लियर कर लेगा। तो ऐसे आप बीट करोगे ये फाइनल चैलेंज को, और ये वाला चैलेंज काफ़ी तो गाइस ऐसे बीट करोगे आप फाइनल वाले चैलेंज को, और ये वाला चैलेंज काफ़ी प्यारा प्यारा था क्योंकि दिखने में काफ़ी क्यूट लग रहे थे सारी चीज़ें। तो गाइस इसी के साथ रैप अप होती है हमारी सारे चैलेंजेस वाली ये सीरीज़, और आई होप आपने ये सीरीज़ काफ़ी इंजॉय करी होगी, बहुत मज़ा आया होगा आपको। आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कि कैसा लगा आपको ये पूरा का पूरा जो टेंथ एनिवर्सरी का एक्सपीरियंस था। मैं मिलूंगा गाइस अब तो नेक्स्ट एपिसोड में। चरण एज ऑलवेज गाइस, जय हिंद, बाय।